नमस्कार, मैं हूं आपके साथ मनीषा ढिंडोरिया और आप देख रहे हैं Expose India. Expose India के सभी दर्शकों को होली की ढेर सारी बधाई। भारत एक लौता ऐसा देश है जहां हर 10 किलोमीटर के बाद भाषाएं या बोली बदल जाती हैं। ऐसे ही भारत के त्यौहार भी पूरी दुनिया में काफ़ी प्रचलित रहते हैं। यहाँ लगभग हर महीने में कोई ना कोई त्यौहार होता ही है जो कि बड़े ही हर्ष और उल्लास के साथ मनाया भी जाता है। इन्हीं में से सबसे प्रचलित है होली, जो कि आज है। और इस त्योहार की मान्यता है सारे गिले शिकवे मिटा के दुश्मन को भी गले लगाना। वो गाना तो आपने सुना ही होगा, गिले शिकवे भूल कर दोस्तों दुश्मन भी गले मिल जाते हैं। वैसे तो होली रंगों का त्योहार है, हर कोई यहाँ एक दूसरे को गुलाल लगाकर इस दिन की शुभकामनाएं देता है और सभी घरों में घर की महिलाएं भी खूब अच्छे अच्छे पकवान बनाती हैं। लेकिन इस दिन को भारत के कई शहरों में काफ़ी अलग तरीके से मनाया जाता है, या कहिए अजब गजब तरीके से मनाया जाता है। जी हाँ, तो आज मैं आपको बताऊंगी भारत की कुछ ऐसी अनोखी होली के बारे में जो आपको पसंद आएंगी और काफ़ी फेमस भी हैं। तो सबसे पहले लिए चलते हैं आपको राजपुताना शहर राजस्थान में। बता दें कि राजस्थान के पुष्कर में कपड़ा फाड़ होली खेली जाती है और इस होली को खेलने के लिए विदेश तक से लोग यहाँ इकट्ठा होते हैं। आपको यकीन नहीं आ रहा तो लीजिए खुद देख लीजिए। अब बात करते हैं ब्रज की लठमार होली की। ब्रज के बरसाना गांव में होली एक अलग तरह से खेली जाती है जिसे लठमार होली कहते हैं। ब्रज में वैसे भी होली काफी मस्ती भरी होती है क्योंकि इसे कृष्ण और राधा के प्रेम से जोड़कर देखा जाता है। यहाँ की होली में मुख्यतः नंदगांव के पुरुष और बरसाने की महिलाएं भाग लेती हैं क्योंकि कृष्ण नंदगांव के थे और राधा बरसाने की थी। नंदगांव की टोलियां जब पिचकारियां लिए बरसाना पहुंचती हैं तो उन पर बरसाने की महिलाएं खूब लाठियां बरसाती हैं। पुरुषों को इन लाठियों से बचना होता है और साथ ही महिलाओं को रंगों से भिगोना होता है। यहाँ के लोगों का विश्वास है कि होली की लाठियों से किसी को चोट नहीं लगती है। अगर चोट लगती भी है तो घाव पर मिट्टी लगाकर फिर शुरू हो जाते हैं। कहते हैं कि जग में होली ब्रज में होला। बाकी ज्यादातर जगहों पर जहां होली एक दिन खेली जाती है, वहीं मथुरा, वृंदावन, गोकुल, नंदगांव, बरसाने में कुल एक हफ्ते तक होली चलती है। हर एक दिन अलग तरह की होली होती है। फागुन की एकादशी को वृंदावन में फूलों की होली मनाई जाती है। बांके बिहारी मंदिर में फूलों की ये होली सिर्फ 15-20 मिनट तक चलती है। शाम 4 बजे की इस होली के लिए समय का पाबंद होना बहुत जरूरी है। वैसे तो पूरे भारत में होली पर्व बड़े ही उत्साह के साथ मनाया जाता है, लेकिन मथुरा में इसका आगाज होली से पहले ही हो जाता है और यहाँ की होली देखने दुनिया भर से लोग आते हैं। श्री कृष्ण के समय से आज तक मथुरा में होली सभी को भाती है और साथ ही ढेर सारी खुशियां लाती है।
तो ऐसे ही ये होली आप सभी की ज़िंदगी में ढेर सारी खुशियां लाए। एक बार फिर Expose India की तरफ से आप सभी को होली की ढेर सारी शुभकामनाएं।